के बारे में। ये CTET का जो एग्ज़ाम आने वाला है, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। हालाँकि मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर पहले ही डाल रखे हैं। कोई भी CTET फर्स्ट ग्रेड या teachers exams की तैयारी कर रहा हो तो उसके लिए ये बहुत ही यूजफुल है साइकोलॉजी का पेपर अडेप्ट करने, यानी सीडीपी जो बोलते हैं Child Development Pedagogy, उस पर। तो इस, इस कॉम्प्रहेंसिव सीरीज़ में हम क्वेश्चंस देखेंगे और मैंने कोशिश करी है क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आपको पढ़ाया जाए ताकि आपको ज़्यादा फ़ायदा हो कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं आज का सीरीज। देखिए, सबसे पहले thinking is based on, यानी चिंतन किस पर आधारित होता है? इमेजेस, बिंबों पर, कंसेप्ट, संप्रत्यय पर, बोथ ए एंड बी दोनों पर, या इनमें से कोई नहीं। देखिए, thinking क्या होती है, हम जो भी कुछ सोचते हैं, कुछ समझते हैं, और thinking में अगर आप अलग-अलग व्यू देखें, जैसे प्याजे का व्यू है, मैंने बहुत पहले भी एक वीडियो डाला था, उसमें था कि प्याजे ने अपने जब thinking को एक्सप्लेन किया तो कहा कि बच्चा जो होता है वो जैसे कोई चीज़ देखता है तो उसमें भी वो सोच का, सोचता है, उसके बारे में समझता है, और ज़रूरी नहीं कि उसको वो लैंग्वेज में ही एक्सप्लेन करे। तो इसका आंसर बेसिकली क्या है, इसका answer both A and B दोनों है। इमेजेस एंड कंसेप्ट्स, जो हमारी thinking होती है वो दोनों पे ही आधारित होती है। और मैं आप सबसे कहूँगा कि जब ये वीडियो आप देख रहे हैं तो पहले क्वेश्चंस को पढ़ें, फिर इसको पॉज करें, आंसर दें और फिर आगे बढ़ें, ताकि आप उसको चेक कर सकें। तो इसका सी है। फिर अगला है, according to whom language determine the contents of thought, यानी किसके अनुसार भाषा विचार की अंतर्वस्तु का निर्धारण करती है। देखिए, जब लैंग्वेज और thinking या थॉट एंड लैंग्वेज हम पढ़ते हैं, विचार और भाषा का हम पढ़ते हैं, तो इस पर हमेशा से एक तरह की कंट्रोवर्सी रही है। कंट्रोवर्सी नहीं कह सकते, आर्ग्यूमेंट्स रहे कि कुछ psychologist का मानना था कि लैंग्वेज जो है वो डिटरमाइन करती है, यानी हम जो भाषा यूज़ करते हैं उससे हम, हमारी सोच उस पर निर्भर करती है। कुछ का मानना था नहीं, हम जो सोचते हैं वो उससे पे भाषा निर्भर करती है। जैसे कि आ, हमारे इंडियन संस्कृति में देखिए तो हर रिलेशन के लिए एक नाम है, चाचा, बुआ, फूफा, ताऊ, ताई, मामा, भांजा, भतीजी, हर चीज़ के लिए एक नाम है। अगर आप उस नाम को लेंगे तो आपको एग्जैक्टली क्लियर हो जाएगा किस चीज़ के बारे में बात करेंगे। लेकिन यही हम वेस्टर्न कंट्रीज़ में देखें, यानी इंग्लिश जो है, जो ब्रिटेन वगैरह, वहाँ पर जैसे अंकल ही यूज़ होता है, भले ही वो आपकी मम्मी की साइड के कोई रिश्तेदार हो या पापा की साइड के कोई रिश्तेदार हो, उनके लिए यूज़ होता है। उनके पिताजी तो ग्रैंड पेरेंट यूज़ हो जाएगा सिंपल। यहाँ पे नाना, परनाना, अलग अलग तरह के शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा वैरायटी है। तो कुछ जो psychologist थे उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं, जैसे हम कोई शब्द इस्तेमाल करते हैं तो उससे हमारी thinking इम्पैक्ट होती है।
तो इसमें सबसे आगे कौन थे? ऑप्शन है Benjamin Labov, Pavlov, both A and B, none of the above. असल में मैंने क्या करा है, इसमें दो तीन ही ऑप्शन ज़्यादा रखे, चार में ज़्यादा नहीं रखे, क्योंकि क्या होता है कन्फ्यूज़न भी आपको एग्जाम में दो में ही जाके होता है, तो आपको थोड़ी वैसी आदत पड़ जाएगी। एग्ज़ाम पास करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिस कंडीशन पर आप एग्ज़ाम देंगे, बीइंग ए psychologist स्टूडेंट, मैं आपको बताऊँ जिस कंडीशन में भी आप एग्ज़ाम देंगे उसी कंडीशन में अगर आपकी प्रैक्टिस होगी तो आपके एग्ज़ाम में जो परफॉर्मेंस होगी वो दस से बीस परसेंट इंप्रूव होती है। बहुत से लोग क्या करते हैं, लेट कर पढ़ते हैं और एग्ज़ाम बैठ कर देते हैं। इससे क्या होता, अगर आप मेमोरी पढ़ेंगे, मैंने मेमोरी के कंसेप्ट में कहा भी है पुरानी वीडियो में कि मेमोरी जो है आपकी स्टेट डिपेंडेंट भी होती है। अगर आपको बताऊँ कि आपकी जो स्थिति है, आप जिस स्थिति में कुछ याद करें उसी स्थिति में होंगे वहाँ पर दूसरी जगह, तो आपको वो चीज़ ज़्यादा अच्छा रिकॉल होगी। इसलिए आप जिस स्थिति में एग्ज़ाम देंगे, यानी बैठ के एग्ज़ाम देंगे तो बैठ के पढ़ेंगे तो आपकी परफॉर्मेंस हमेशा दस से बीस परसेंट इंप्रूव होती है। खैर इसका आंसर देख लेते हैं, बेंजामिन लीवॉफ ए, इसका आंसर है ए, इसका आंसर है, ठीक। फिर अगला क्वेश्चन है, what is linguistic relativity hypothesis, यानी भाषाई सापेक्षता प्रकल प्रकल्पना क्या है। इसमें language determine the contents of thought, यानी भाषा विचार की अंतर्वस्तु का निर्धारण करती है। Thought determine the contents of, ये लैंग्वेज है, वैसे गलत हो गया, ये thought determine the contents of language यानी विचार भाषा की अंतर्वस्तु का निर्धारण करते हैं। हिंदी में ठीक है, यहाँ पर ये लैंग्वेज आएगा, लो इसको मैं कर ही देता हूँ, लैंग्वेज है ना। बोथ ए एंड बी दोनों ठीक बोल रहे हैं कि ये लैंग्वेज थॉट को बताती है या थॉट लैंग्वेज यानी विचार भाषा को और भाषा विचार दोनों पे एक दूसरे पर निर्धारण करते हैं, दोनों सही हैं या इनमें से कोई भी सही नहीं है। तो इसका आंसर दीजिए। देखिए इसका जो सही आंसर है वो है कि language determine the content of thought. ये जो दिया था ये बेंजामिन लीवॉफ ने ही दी थी, ये बेंजामिन लीवॉफ ही इसके प्रपाउंडर थे कि ये जो है लिंग्विस्टिक रिलेटिविटी हाइपोथेसिस यानी लैंग्वेज पर आप भाषा इसमें समझ सकते हैं, भाषाई सापेक्षता प्राकल्पना। कोई ज़रूरी नहीं आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन के आंसर एग्जैक्ट आता ही हो, क्योंकि तीस क्वेश्चन होते हैं, तीस में से क्या होता है कि पच्चीस हम पढ़ के जाते हैं, पाँच क्वेश्चन हमारी नॉलेज पे बेस्ड होते हैं और एक दो क्वेश्चन तो हमें सोच के निकालना पड़ता है कि उस वक्त उस क्वेश्चन में जो चीज़ लिखी हो उसी के हिसाब से आंसर निकालना पड़ता है। तो इसमें लिंग्विस्टिक रिलेटिविटी हाइपोथेसिस आप देख सकते हैं, भाषा सापेक्षता प्राकलन, इससे आप समझ सकते हैं कि भाषा को इंपॉर्टेंस इसमें दी गई है। तो इसका जो आंसर है वो बेसिकली ए है।
Language determine the contents of thought. ठीक, next question, according to whom thought determines the language. किसके अनुसार विचार भाषा की अंत वस्तु का निर्धारण करते हैं? अगर आपने मेरे पुराना थोड़ी देर पहले का भी अगर जो मैं आपको बता रहा था वो आपने सुना हो तो आपका सही आंसर दे सकते हैं। तो ऑप्शन है जीन पियाजे, पावलो, दोनों सही हैं, इनमें से कोई भी सही नहीं है। देखिए इसका आंसर जीन पियाजे। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, जीन पियाजे ने अपनी ये थीसिस दी थी कि जो होता है विचार है वो भाषा का निर्धारण करते हैं। क्योंकि जैसे बच्चा होता है, जीन पियाजे का कहना है जैसे बच्चा मान लीजिए कोई चीज़ देखता है तो वो कोई भी भाषा यूज़ नहीं कर रहा, चाहे वो छः महीने का हो, लेकिन वो विचार इस्तेमाल कर रहा है। जैसे मदर को देखता है, कोई सामान देखता है, असिमिलेशन, अकोमोडेशन, जो किसी कोई भी चीज़ को जो अपना व्यू है उसको एक्सपेंड करता है। कि जैसे आपको पता हो जीन पियाजे ने एक एक्सपेरिमेंट किया था कि शुरुआत में बच्चे को ये ध्यान नहीं होता, अगर उसके सामने से कोई चीज़ गायब कर दी जाए कि वो कहीं और भी रखी जा सकती है, लेकिन थोड़े टाइम बाद उसको समझने लग जाता है, जबकि वो शब्दों का इस्तेमाल नहीं कर रहा होता। तो जीन पियाजे का कहना था कि जो थॉट होते हैं, जो हमारे विचार होते हैं, वो भाषा को निर्धारण करते हैं। तो ए इसका आंसर जीन पियाजे। अब इसमें बात की जा सकती है बेंजामिन लीवॉफ और जीन पियाजे दोनों क्या अपोजिशन में थे। जीन पियाजे कहते थे भाषा इंपॉर्टेंट है और वो विचार को निर्धारण करती है, और भी psychologist थे, लेकिन बेंजामिन लीवॉफ का नाम प्रोमिनेंटली लिया जाता है। फिर जीन पियाजे ने कहा नहीं, थॉट ज़्यादा डिटरमाइन करते हैं, और उन्होंने अपने इसके मामले में अपने जो है सिद्धांत भी जीन पियाजे ने रखे, जो काफ़ी हद तक ठीक भी है। लेकिन अभी हम आगे समझेंगे दोनों में से एग्जैक्टली सही कौन सा है या दोनों सही हैं। Question five, according to Lev Vygotsky by what is language and thought develop separately. Lev Lev Vygotsky के अनुसार किस उम्र तक भाषा विचार का विकास अलग अलग होता है? ऑप्शन है वन टू थ्री फोर। तो इसका आंसर आप दीजिएगा। ठीक, आपका आंसर देने से पहले मैं बता दूं, देखो दुनिया में क्या होता है, कई बार ऐसे लोगों का जन्म होता है जो जीते तो बहुत कम है, दूसरों के रेस्पेक्ट में देखा जाए बहुत ही कम जीते हैं, लेकिन उनका असर इतना व्यापक और इतना लंबे टाइम तक रहता है कि उनकी जो एज होती है उसके उसके रेस्पेक्ट में ऐसा माना जाता है कि अगर वो थोड़ा और दस पंद्रह साल जी जाते हैं वो लोग, तो दुनिया में ना जाने क्या चमत्कार वो कर देते हैं। लीव विगोत्स्की उन्हीं लोगों में से एक है। बहुत ही बड़े psychologist इनको माना जाता है, बहुत ही इंटेलिजेंट विद्वान इनको माना जाता है। ये ये शायद बत्तीस या तैंतीस साल की उम्र से ज़्यादा नहीं जिए, लेकिन इन्होंने जो अपनी रिसर्च करी वो इतनी ज़्यादा थी कि जो लोग साठ सत्तर साल की उम्र तक करके गए, मैं ये नहीं कह रहा कि उन्होंने करे तो वो कम इंटेलिजेंट थे, लेकिन जिन्होंने साठ सत्तर साल की उम्र तक किए उससे ज़्यादा अच्छी और बेटर रिसर्च जिसका इम्पैक्ट आज तक है, वो लीव विगोत्स्की ने तैंतीस साल की उम्र तक कर दी थी। और बत्तीस तैंतीस साल की उम्र में इनकी एक बीमारी में डेथ हो गई थी। तो it is a loss for the human kind, कहते हैं ना, तो दुनिया के लिए इनका जाना एक तरह से दुनिया के लिए लॉस था। खैर इसका आंसर है, मैं आपको बता देता हूँ, सेकंड बी।
लेव वाइगोत्स्की वो थे जिन्होंने ये भाषा और विचार के बीच की जो लड़ाई थी उसको रोका एक तरीके से। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है कि भाषा ही हमेशा थॉट को डिटरमाइन करती है या थॉट हमेशा भाषा को डिटरमाइन करते हैं। और उनका अपने रिसर्च के अनुसार ये कहना था कि वो दो साल की उम्र तक ऐसा रहता है कि भाषा और विचार जो होते हैं वो अलग-अलग डेवलप होते हैं, जो कि प्याजे को भी एक तरह से सेटिस्फाई करते हैं, फिर बेंजामिन लीवॉफ के व्यू को भी एक तरह से सेटिस्फाई करते हैं, क्योंकि प्याजे ने यही कहा था कि बच्चा कुछ देखता है, कोई जरूरी थोड़ी भाषा का इस्तेमाल करे। तो लेव वाइगोत्स्की ने कहा कि नहीं, ऐसा होता है कि बच्चा दो साल की उम्र तक भाषा का और जो थॉट का विचार होता है, सॉरी भाषा और विचार होते हैं वो अलग-अलग तरीके से डेवलप होते हैं और उसके बाद वो एक हो जाते हैं। अब भाषा विचारों को प्रभावित करती है, विचार भाषा को प्रभावित करते हैं। अगर आप कुछ सोचते हैं तो उससे आप कुछ शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, उससे आपके विचार प्रभावित होते हैं। दुख, जैसे आप इस शब्द का इस्तेमाल करें, वो दुखी है, मेरे घर वाले दुखी हैं, मेरा दोस्त दुखी है, तो आप भी दुखी हो जाओगे, अपने आप से आपके विचार दुखी हो जाएंगे। आपको मेरे घर वाले बहुत खुश हैं, घर वाले मैं भी बहुत खुश हूँ, आपकी अ, अ, जो आप अलग से एक खुशी उत्पन्न हो जाएगी। कहते हैं ना कि पॉजिटिव thinking करिए, अगर आप पॉजिटिव thinking करेंगे तो आपके जो भाषा आप इस्तेमाल करेंगे वो भी बेटर होगी। अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं हमेशा कि नहीं हमेशा आपके साथ अच्छा ही होता है या भगवान थोड़ा बहुत मुश्किल देता है फिर बाद में अच्छा हो जाता है, तो आप हमेशा भाषा का संयम तौर पर इस्तेमाल करेंगे। आपको लग रहा हो कुछ लड़ाई होने वाली है, कुछ बुरा होने वाला है, तो आप हमेशा थोड़े फ्रस्ट्रेटेड हो जाएंगे, हो सकता है दूसरे को नुकसान पहुँचाएँ, कुछ गाली गलौज ऐसे शब्द भी इस्तेमाल हो जाए। तो फाइव का है B two. Question six, at what age children enter the babbling stage? किस उम्र में बच्चे बल बलाने की अवस्था में पहुंचते हैं? कुछ इस तरह के डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, इसलिए इसका आंसर है, इसका बेसिकली आंसर है ए। आपको बताऊँ, सिक्स मंथ्स ऑफ एज, कब? छः महीने की उम्र में। What is echolalia? शब्द अनुकरण क्या है? रिपीटेशन ऑफ साउंड यानी ध्वनि को दोहराना, नॉन रिपीटेशन ऑफ साउंड ध्वनि को ना दोहराना, बोथ ए एंड बी दोनों में इस्तेमाल होता है, नन ऑफ the above. तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, पहले आप पॉज करके आप अपना आंसर दीजिएगा, फिर देखिएगा। इसका आंसर है ए, रिपीटेशन ऑफ साउंड। क्या? Repetition of sound. At what age children enters two word stage? किस उम्र में बच्चे दो शब्दों की अवस्था में प्रवेश करते हैं? ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है ऐसा डायरेक्ट। ये क्वेश्चन जो मैंने लिया डायरेक्ट एनसीईआरटी की बुक से लिया है।
ताकि अगर कभी कोई ऑब्जेक्शन भी आ जाए तो हम, हमारे पास एक ठोस जो है प्रूफ हो, क्योंकि कभी कभी ऑब्जेक्शन आ जाते हैं, कुछ पेपर सेटर कुछ ऐसी चीज़ें लिख देते हैं जो कि बुक से अलग होती है। तो एन सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक मानी जाती है, तो उसमें जो चीज़ लिखी होती है वो मानी जाती है। तो इसका सही आंसर है अठारह से बीस महीने। दो शब्दों की अवस्था जो होती है वो होती है अठारह से बीस महीने। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, दो शब्दों की अवस्था को बोलते हैं टेलीग्राफिक स्पीच भी बोलते हैं, तार तार शब्दावली जो इस्तेमाल होती है जिसमें सिर्फ नाउन और वर्ब यानी संज्ञा और क्रिया का इस्तेमाल होता है। टेलीग्राफिक स्पीच में क्या होता है, सिर्फ नाउन एंड वर्ब्स का इस्तेमाल होता है, यानी संज्ञा संज्ञा और क्रिया का सिर्फ इस्तेमाल होता है। और इसको टू वर्ड स्टेज को टेलीग्राफिक स्पीच भी बोलते हैं। तो ये आप जरूर लिख लीजिएगा। मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, जो मैं आपको यहाँ बोल रहा हूँ उसके नोट्स जरूर बनाते जाइएगा ताकि आपको एग्जाम में रिपीट करने में आसानी रहो। होता क्या है कि यहाँ आप सुन लेंगे, कुछ कुछ समय बाद भूल जाएंगे, और हर ये वीडियो तो चूँकि लंबा भी होता है, बीस पच्चीस मिनट लंबा भी चलता है। आप अगर कोई चीज़ लिख लेते हैं तो बाद में रिवाइज़ करते हैं, जब तीसरी चौथी बार या आखिरी में रिवाइज़ करते हैं तो आप पेज में जो चीज़ दो मिनट में रिवाइज़ कर सकते हैं वो वीडियो पर अगर रिवाइज़ करने जाएंगे तो आपको आधा घंटा लग जाएगा, एक घंटे की चीज़ में, क्योंकि आप टू टाइम की स्पीड इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन पढ़ते वक्त आप मल्टीपल स्पीड में टेन टाइम की स्पीड इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आपका रिवीजन बहुत फास्ट हो जाता है। तो आपको जो मैं बता रहा हूँ वो लिख लीजिएगा कि टू वर्ड स्टेज को टेलीग्राफिक स्पीच भी बोलते हैं। Question nine, at what age children start focusing on rules of language. किस उम्र में बच्चे बाद बच्चे भाषा के नियमों पर ध्यान केंद्रित करते हैं? ये भी मैंने एनसीईआरटी से लिया है, इसलिए इसको ऑथेंटिक माना सकता है। इसका सही आंसर है two and half years. Two and half years close to three ऐसे भी आ जाता है, ये ढाई साल से तीन साल की उम्र के बीच में बच्चे भाषा के नियमों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इसको आप ऐसे भी समझिए, जनरली ढाई से तीन साल की उम्र में, तीन साल के आसपास ही बच्चे का जो होता है नर्सरी क्लास में एडमिशन होता है, जहाँ पर उनको थोड़ा बहुत कुछ सिखाने की कोशिश की जाती है। तीन साल से पहले कभी बच्चे को किसी स्कूल में नहीं दाखिल लेते। तीन साल के बाद ही आंगनबाड़ी भी अगर गाँव वगैरह में तो आंगनबाड़ी भी तीन साल के बाद ही बच्चों को पढ़ाने लगती है। उसका कारण यही है कि इस उम्र के बाद ही ढाई साल के बाद या तीन साल के आसपास बच्चे जो भाषा के नियम सीख सकते हैं या उनको कुछ सिखाया जा सकता है। उससे पहले तो उनको अपनी ज़िंदगी जीने देनी चाहिए। तो इसको आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। Question ten, who give the principle shaping for language development children. किसने बच्चों के, बच्चों में भाषा के विकास के लिए रूपायन का सिद्धांत दिया? अब देखिए इस क्वेश्चन का आंसर है ना इस क्वेश्चन में ही छिपा हुआ है। अगर आपने साइकोलॉजी के जो लर्निंग वगैरह के चैप्टर हैं मेरे देख लिया वीडियोस, तो आराम से आप देख सकते हैं किसका आंसर क्या होगा। तो A Pavlov, B Skinner, C Levotsky और इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो है Skinner, B. Question eleven, who propounded the innate proposition in language development in children? बच्चों में भाषा के विकास में जन्मजात प्रतिज्ञप्ति का प्रतिपादन किसने किया था? A Gardner, B Skinner, C Noam Chomsky और नन ऑफ the, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है नोम चॉम्स्की, सी जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है। अस-, असल में नोम चॉम्स्की का जो कंट्रीब्यूशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि इन्होंने जो, अ, language development की जो पूरी थ्योरी थी, जो सिद्धांत था, उसको पूरा ही बदल के रख दिया था। इससे पहले माना जाता कि माता पिता जो सिखाते हैं, जो स्किनर का व्यू था कि, अ, शेपिंग के थ्रू या रूपायन के सिद्धांत के थ्रू या उनको कुछ अच्छा बोल, सही ब-, बोलने पर इनाम दिया जाता है, गलत बोलने पर उनकी थोड़ी सी, अ, उनको पनिशमेंट दिया जाता है, तो उसके थ्रू बच्चे सीखते हैं। नोम चॉम्स्की ने कहा ऐसा नहीं है, ये ठीक है कि इस, इन चीज़ों का फ़र्क होता है, आप ओवर ए पीरियड जो सोशल डेवलपमेंट होता है उसमें इसका रोल होता है, लेकिन जो भाषा का ज्ञान होता है वो बच्चों में बचपन से ही होता है, यानी जो जन्म के साथ ही पैदा होते हैं, उनके अंदर यूनिवर्सल ग्रामर होती है, वो सर्वशाश्वत व्याकरण के साथ वो पैदा होते हैं और उनको किसी भी देश की भाषा उस वक्त सिखाई जा सकती है। जब एक बार ये पीरियड निकल जाता है, यानी वो बारह तेरह साल के हो जाते हैं, उसके बाद अगर आप किसी को भाषा सिखाने की कोशिश करेंगे तो वो बहुत ही मुश्किल होता है। और इसलिए उन्होंने कहा कि जन्मजात ही जो होती है वो भाषा के विकास की जो, अ, प्रतिज्ञप्ति होती है या भाषा के विकास के जो भी आयाम होते हैं वो बच्चे में जन्मजात होते हैं। तो यूनिवर्सल ग्रामर का उन्होंने जो कंसेप्ट दिया था नोम चॉम्स्की ने दिया था। Question twelve, in whole world children seems to have a special period for successful language development. संपूर्ण विश्व में भाषा, बच्चों में भाषा के सफलता, सफलतापूर्वक विकास के लिए एक विशेष, विशेष समय होता है, उसको क्या कहते हैं? ए क्रिटिकल पीरियड, क्रांतिक अवधि, ओरल स्टेज, मौखिक चरण, बोथ ए एंड बी दोनों, नन ऑफ द, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है वो है ए, क्रिटिकल पीरियड यानी क्रांतिक अवधि। नोम चॉम्स्की जब अपनी थ्योरी दे रहे थे तो उन्होंने समझाया कि देखिए ऐसा होता है कि बच्चे जब जन्म लेता है उसको जिस भी देश में जिस भी भाषा को सिखाना चाहे आप सिखा सकते हैं, वो क्योंकि भाषा वो सीखता है और उसके अलावा वो और भी कई चीज़ें सीखता है। जैसे आप भाषा तो सिखा रहे हैं लेकिन बच्चा अपने आप को शब्दों का उच्चारण सीख जाता है, शब्दों को किस लहजे में कहा जाए कि सामने वाला समझ जाए ये वो सीख जाता है, किस शब्द को किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं या बोलते हैं तो उसके जो इमोशंस है उसको भी बच्चा सीख जाता है। तो नोआम चॉम्स्की ने कहा ये क्योंकि सिर्फ ये जो चीज़ें होती हैं ये आप ऐसे मार पिटाई से या मार पिटाई मतलब आप रिवॉर्ड से या पनिशमेंट से या शेपिंग के थ्रू नहीं सिखा सकते, क्योंकि बच्चे का जो भाषाई विकास होता है वो उससे कहीं ज़्यादा होता है जो वो सुनता है, क्योंकि वो नए नए शब्द भी अपने प्रकट कर लेता है या नए नए शब्द भी बना लेता है जो कभी भी उस पूरे समाज में नहीं सुने। आपने देखा होगा ओवर ए पीरियड जो है वर्ड्स बनते ही गए। जैसे सेल्फी, सेल्फी एक नया वर्ड था जो कुछ साल पहले जब मोबाइल कैमरा बहुत चले थे तब अस्तित्व में आया और हर साल एक दो एक दो ऐसे वर्ड ढूंढे जाते हैं जबकि कभी किसी ने सीखे नहीं। तो छोटे से छोटा बच्चा भी इनको सीख जाता है। क्यों सीख जाता है या समझ लेता है? क्यों? क्योंकि उसमें जो गुण होता है ये भाषा के विकास का वो बचपन से ही होता है। लेकिन इसके साथ ही नोम चॉम्स्की ने कहा क्रिटिकल पीरियड भी एक टाइम पीरियड है। ये लगभग बारह से तेरह साल, बारह से चौदह साल के आसपास का टाइम पीरियड होता है। बोले इससे पहले अगर आप बच्चों को सिखाना चाहें तो बहुत ईजी होता है। जैसे विदेशों में जब बच्चे मान लीजिए किसी के पेरेंट्स ट्रांसफ़र हो गए और विदेश चले गए, जो लोग चौदह से पंद्रह साल के बाद विदेश जाते हैं उन्होंने और उनको दूसरी भाषा से अगर सीखनी हो तो उनमें वो भाषा का जो डेवलपमेंट होता है वो उससे कम होता है या उतना बेहतर नहीं होता जितना अगर कोई छोटा बच्चा चार पाँच साल की उम्र या छः साल की उम्र में ही विदेश चला जाए। जो फ्लुएंसी होती है आप ये देख भी सकते हैं कि जैसे राजस्थान इंडिया में ही देख लीजिए, विदेश का तो क्या है, जैसे आप साउथ इंडिया में आप जाएँ या साउथ इंडियन इधर आएँ, अगर आप जैसे साउथ इंडिया में जाते हैं, कर्नाटक जाते हैं, तमिलनाडु जाते हैं या केरला जाते हैं और वहाँ कोई लैंग्वेज अगर आप सीखने की कोशिश करते हैं तो आप बोलना सीख जाएंगे, कुछ शब्द भी सीख जाएंगे। लेकिन मान लीजिए आप गए और आपके साथ छोटा बेटा भी गया, छोटा बेटी भी आपके साथ गई है, छोटा बच्चा आपके साथ गया, तो वो जो सीखेगा लैंग्वेज का डेवलपमेंट वो कई गुना बेहतर होगा जो आप सीखेंगे या आप कभी बोल भी नहीं पाएंगे। जैसे साउथ इंडियन पे अगर आप देखेंगे, जब वो क्योंकि नौकरी वगैरह के लिए ही लोग एक माइग्रेशन करते हैं, छोटी उम्र में बहुत कम आते हैं, तो माता पिता जैसे आए तो उनके बच्चे जो हैं वो बहुत अच्छी हिंदी बोल लेते हैं, लेकिन माता पिता उतनी अच्छी हिंदी नहीं बोल पाते। तो इसका कारण होता है क्रिटिकल पीरियड। एक बार ये क्रिटिकल पीरियड गुजर जाता है उसके बाद जो भाषा का डेवलपमेंट है वो बहुत रुक जाता है। और इसमें एक बहुत ही अच्छे है, मैंने अभी सोशलाइजेशन में भी बताया था, कमला और बिमला नाम की उस वीडियो को आप देख लीजिएगा कि वो वुल्फ उनको क्या भेड़ियों ने पाला पोसा बड़ा किया तो वो भेड़ियों की तरह ही बातें करते थे, मतलब भेड़ियों जैसे आवाज़ें निकालना, हाँ, जो आवाज़ निकलती हैं वो भेड़िए उस तरह से आवाज़ निकालना, तो इसी तरह से चलना फिरना, तो ये सब चीज़ें उनमें उस तरह का डेवलपमेंट हो जाता है। तो अगर आप बारह तेरह साल से उम, उम्र से पहले किसी को कुछ सिखाना चाहे तो वो ईजी रहता है और ख़ासतौर से लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा देखा गया है। Question thirteen, according to Vygotsky when adults adjust the support to extend the child's current level performance it is called. Vygotsky के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन में वर्तमान सहयोग में परिवर्तन करता है तो उसे क्या कहते हैं?
मान लीजिए कि अगर कोई अडल्ट है ना, बच्चे को कोई सहयोग कर रहा है कुछ भी, किसी भी चीज़ के परफॉर्मेंस या निष्पादन में, तो उसको क्या करेंगे, कहेंगे ये डिस्कवरी लर्निंग, जो खोजपूर्ण अधिगम, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, समीपस्थ विकास का क्षेत्र, स्केफोल्डिंग, पाठ ढांचा और इंटरसब्जेक्टिविटी, अंतर्व्यक्तिनिष्ठता। इसका जो सही आंसर है स्केफोल्डिंग है। स्केफोल्डिंग क्या होती है, जो जैसे एक तरह से ढांचा लगाते हैं, आ, जो घर बनाते हैं तो आपने देखा बल्लियाँ लगती है, फंटे लगते हैं, तो स्केफोल्डिंग होती है ये। और जैसे जैसे घर बन जा मजबूत हो जाता है, सीमेंट पक जाता है, तो वो बल्लियाँ वगैरह हटा ली जाती हैं। इस तरीके से है कि जो एडल्ट होता है वो बच्चे को सहयोग देता है कि आप इस तरीके से काम करिए, उस तरीके से काम करिए, कुछ सिखाता है उसको, कुछ नियम बताता है कि बच्चा खुद अपना चीज़ें डेवलप करना सीखे। और जब एक बार बच्चा खुद सीख चीज़ें सीख जाता है तो फिर वो अपने सपोर्ट को खींच लेता है और उसके बाद हम अपने जीवन के रास्ते पे चलने लग जाते हैं, जब बच्चा अपने जीवन के रास्ते पे चलने लग जाता है। Question fourteen, a teacher can encourage creative learner in her classroom by. एक शिक्षिका अपनी कक्षा में सृजनात्मक विद्यार्थियों को किस प्रकार प्रोत्साहित कर सकती है? एम्फेसाइजिंग कन्वर्जेंट थिंकिंग, अपसारी चिंतन पर बल देकर, डिस्करेजिंग डाइवर्जेंट थिंकिंग, अभिसारी चिंतन को हतोत्साहित, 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 उत्साहित है ये करके, encouraging multiple perspective and appreciating original ideas, अनेक परिप्रेक्ष्यों को प्रोत्साहित करके वह मूल विचारों को महत्व देकर, discouraging students from taking risk and challenge, छात्रों को जोखिम और चुनौती लेने में हतोत्साहित करके। तो इसका जो सही आंसर है आप बताइए क्या है। कहते हैं किसी भी क्रिएटिव लर्नर को एनकरेज करना तो क्या है, क्रिएटिविटी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है आप बताइए। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ओरिजिनलिटी, मूल। अगर आपका आइडिया ओरिजिनल नहीं है तो क्रिएटिव नहीं है। क्रिएटिविटी की जो परिभाषा है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका आइडिया ओरिजिनल होना चाहिए। ऐसा नहीं हो कि आपने किसी और का चुरा के पहले से ले लिया तो फिर आप क्रिएटिव नहीं है। तो इसमें इसी से ये आंसर बन जाता है सी। क्वेश्चन फोर्टीन का आंसर क्या है, C. Encouraging multiple perspectives and appreciating original ideas, अनेक परिप्रेक्ष्यों को प्रोत्साहित करके वह मूल विचार को महत्व देगा। Who give the concept of lateral thinking, किसने पार्श्विक चिंतन का सप्रत्यय दिया था? गिलफोर्ड ने, नॉम चॉम्स्की ने, एडवर्ड डी बोनो ने, बी एफ स्किनर ने। लेटरल थिंकिंग जो होती है वो बेसिकली क्या है, जो डाइवर्जेंट थिंकिंग जो होती है, गिल, जो डाइवर्जेंट थिंकिंग है यानी अभिसारी जो चिंतन बोलते हैं उसी को लेटरल थिंकिंग या पार्श्विक चिंतन बोलते हैं। तो डाइवर्जेंट थिंकिंग, लेटरल थिंकिंग का आंसर आप दीजिए। इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर है सी, एडवर्ड डी बोनो ने दिया था। ये बेसिकली जो है लेटरल थिंकिंग और डाइवर्जेंट थिंकिंग एक ही जैसी चीज़ें हैं। और डाइवर्जेंट थिंकिंग का वर्ड किसने दिया था, गिलफोर्ड ने। अगर कभी आ जाए तो इसको ध्यान रखिएगा, lateral thinking Edward de Bono और डाइवर्जेंट थिंकिंग गिलफोर्ड। इसमें आपको मैं बता दूँ, इसने सिक्स हैट टेक्निक दी थी कि एक ब्लू कलर का हैट होता है, एक येलो कलर का, एक वाइट कलर का हैट होता है, और उसके हिसाब से आप चीज़ें सीखोगे, आपको सोचना आएगा। तो इसके बारे में ये था। तो इसके साथ कंप्लीट होता है। अगर आपको क्वेश्चन हो, क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.